दोस्तों कई बिमारियों का इलाज है खाली पेट एक गिलास गुनगुना पानी जी हां दोस्तों जान लीजिए इसके अद्बुत लाबों के बारे में शरीर का 70 पर्तिशत हिस्सा पानी से बना है ये तो आप सबी लोग जानते ही होंगे इसकी कमी हो जाने पर शरीर कई तरह की बिमारियों से घर जाता है अगर दिन की शुरुवात एक गिलास पानी के साथ की जाए तो सारा दिन तनरुस्ती बनी रहती है खाली पेट पानी का सेवन करने से कब्ज से छुटकारा पाचन किरिया दुरस्त रहने के सासाथ ऊर्दा संचार भी भड़िये तरीके से होने लगता है मेटाबोलिज्म और इम्यून सिस्टम को बहतर बनाने में भी पानी का सेवन आपको फायदा ही पुचाएगा जान लीजे खाली पेट एक गिलास पानी पीने के फायदे सबसे पहला और महत्तपून फायदा है कब्ज की चुट्टी कर देगा ये कुछ लोग कब्ज से परेशान लेते हैं पेट साफ ना होने के कारण सारा दिन परेशानी में गुजड़ जाता है खाली पेट पानी का सेवन करने से कब्स दूर रहती है और पेट साफ रहने के कारण जो भी हम खाते हैं उसका पूरा फायदा शरीर को मिलता है जी हां दोस्तों तो इसका दूसरा लाब है भूक ना लगने में सारा दिन कुछ ना खाकर भी भूक का एसास ना होना आगे चलकर कई परिशानियों कारण बन जाता है इसका कारण आथ में जमा गंदगी होती है खाली पेट पानी का सेवन करने से आथ साफ हो जाती है और भूक लगना भी शुरू हो जाती है इसके साथ ही किड्ने से जुड़ी कई परिशानिया भी आपकी दूर हो जाएंगी इसी का तीसरा उपाय है इम्यून सिस्टम को बहतर बनाता है परती रोधक शमता को मजबूत बनाने के लिए खाली पेट एक गिलास पानी का सेवन जरूर करें इससे शरीर में फ्लूड वेसल्स रहता है जिससे इम्यून सिस्टम बहतर हो जाता है और इनसान के रोधों से लड़ने की शमता खुद बखुद ही बढ़ जाती है इसी का चौथा उपाय है आलस को दूर करेगा सारा दिन आलस और मींद का एसास रहता है तो खाली पेट पानी जरूर पियें इससे तुरंत उपजा से भरपूर आपको तंदरुस्ती मिलेगी इसके लावा ये बलड सर्कुलेशन की रुकावट में आने वाली रुकावट को भी दूर कर देगा जिससे शरीर को प्रयाप मातरा में ऑक्सिजन और एनरजी मिल लेगी इसी का पांच वोपाय है मेटाबोलिजन बढ़ाएगा जी हाँ दोस्तों खाली पेट पानी का सेवन करने से मेटाबोलिजन सक्रे रहता है इससे वज़न कम करने में बहुत मदद मिलती है जी हाँ दोस्तों इस चीज़ को जान लीजिए दिन भर की परकिरिया यानि पुरानी कोशिकाओ की मुरमत और नई कोशिकाओ को निर्मान करने में आने वाली परिशानी खाली पेट पानी पीने से दूर हो जाती है ये बलड में लाल रक्त कोशिकाओ को भी आपके बढ़ा देगा जिससे बलड सर्कुलेशन की समस्या भी आपकी खतम हो जाएगी जी हाँ दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप आने वाली और भी महत्पुन जानकारियों से जुनने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद